जब मैंने मूवी देखी तो मुझे बहुत ज़्यादा घिन महसूस हुई और तब मैं ये सोच रहा था यार कोई इस टाइप की मूवी बना भी कह सकता है। और ये गारंटेड मैं कह सकता हूँ कि जब आप लोग ये मूवी देखोगे, आप लोग ये लास्ट में इसका जो लास्ट का जो सीन है वो देखोगे, आप लोगों को भी इसमें घिन ही महसूस होने वाली है। और ये मूवी मेरे एक हरामखोर दोस्त ने मुझे सजेस्ट की थी। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूँ ओल्ड बॉय मूवी के बारे में जो 2003 के अंदर आई थी और इसे डायरेक्ट किया। देखो इसके डायरेक्टर का नाम मैंने लिखा है क्योंकि बड़ा ही लंबा नाम है। इसके डायरेक्टर का नाम है चैन वुक पार्क और इसमें कास्ट है Min-sik Choi, ये एक बंदा है। दूसरा बंदा Ji-Tae Yoo, ये दूसरा बंदा है। तीसरा बंदा Hye-jeong Kang. पता है ये टैलेंट होता है यार, कोई बोल के दिखा दे ये नाम जरा मुझे। ओके, अब इसकी कहानी पर आते हैं। एक दाइसू नाम का एक आदमी है जो अपनी पाँच या छः साल की बेटी के लिए जब उस, उसका जन्मदिन है तो उसके लिए एक गिफ्ट लेके जा रहा है घर पे, और उसने बहुत ज़्यादा पी रखी है और उसके नशे के कारण उसको पुलिस पकड़ के ले जाती है और उसका फिर उसको दोस्त उसके उस पुलिस स्टेशन से उसे छुड़वा कर घर पे ले जा रहा होता है। तभी वो कहता है कि मैं फ़ोन बूथ से फ़ोन करूंगा अपनी बेटी को, उसको जन्मदिन की बधाई दूंगा। और वो फ़ोन करने लग जाता है और फ़ोन करने के बाद वो अपने दोस्त को, दाइसू जो है अपने दोस्त को कहता है कि तू भी बधाई दे। और जब उसका दोस्त बधाई देने के लिए वो फ़ोन बूथ में आता है, फ़ोन लेता है और वो फ़ोन बूथ से, दाइसू फ़ोन बूथ से बाहर जाता है तो थोड़ी देर बाद उसको कोई किडनैप करके ले जाता है और पता नहीं चलता, उसके दोस्त को भी नहीं पता कौन उसको किडनैप करके लेके गया। और पंद्रह साल के लिए उसको एक कमरे में बंद करके रख दिया जाता है। यार जब ये ये वाला जो सीन था ना, उसको पंद्रह साल के लिए अंदर रखा जाएगा, और मैं, मैं, मैं ये सोच रहा था यार अगर मैं इस वक्त यहाँ होता तो मैं क्या कर रहा होता, मतलब दिमाग मेरा पागल हो गया होता है यार। और इन पंद्रह साल के अंदर एक इंसान के सामने एक टीवी है और वो टीवी में लगातार बस यही देखे जा रहे हैं कि वो सीख रहा है, कोशिश कर रहा है कराटे सीखने की और भी कुछ चीज़ें जो भी उसने सीखी, और वो ट्राई करता है बाहर आने की, बट ऐसा मुमकिन नहीं हो पाता। लास्ट के जो पंद्रह साल जब बीत जाते हैं वो एटलीस्ट बाहर निकलने की कोशिश भी कर पाता है, लेकिन उसको पंद्रह साल बाद ये कॉन्ट्रैक्ट ही होता है। इस मूवी के लास्ट में जाके पता चलता है कि हाँ इसको पंद्रह साल तक ही रखना था और वो पंद्रह साल बाद उसको बाहर निकाला जाता है। अब इन पंद्रह साल के दौरान बहुत कुछ चीज़ें बदल गई होती हैं। उसकी वाइफ की डेथ हो गई होती है और उसकी वाइफ की डेथ का जिम्मेदार इस दाइसू को ही बना दिया जाता है। पता नहीं कैसे ये जो उसके हाँ फिंगरप्रिंट जो गिलास का वो पानी पीता था उसके फिंगरप्रिंट लेके वहाँ रख दिया, तो इसी के नाम लगा दिया जाता है। इसकी बेटी का भी इसको पता नहीं कहाँ पर है। अब दाइसू बस यही चाहता है कि वो जिसने भी इसे पंद्रह साल के लिए किडनैप कराया बस उसे वो पकड़ ले और उसे वो मार दे, ताकि, और वो कारण भी जानना चाहता है कि क्यों उसे पंद्रह साल के लिए उसकी फैमिली से दूर रखा गया। और वो पकड़ भी लेता है एक बंदे को, उसे पता चलता है कि किसने इसको पंद्रह साल के लिए किडनैप कराया था, उसका नाम होता है वू जिन। तो जब उसके पास जाता है तो वू जिन उसे कहता है कि अगर तू मुझे पहचान ले कि मैं कौन हूँ और मैं तो मैं तुझे रीज़न बता दूंगा कि भाई मैंने तुझे क्यों पंद्रह साल के लिए किडनैप करवाया और ये सब चीज़ें मैं क्यों कर रहा हूँ। तो ये सब चीज़ों में मदद करता है, इस दाइसू की मदद करती है एक लड़की जिसका नाम होता है मीडो। मीडो उसका नाम होता है। मीडो उस, मीडो और दाइसु ये एक दूसरे से प्यार करने लग जाते हैं और फिर ये हेल्प भी करती है कि भाई इसका पता करने में कि भाई इसने ऐसा, ये असल में ये वू चीन है कौन। उसे पता चलता है कि इसके बचपन का बचपन का दोस्त नहीं कह सकते, इसके साथ पढ़ता था, इसके क्लासमेट में, ऐसा कुछ रिलेशन निकल के आता है। इस मूवी की शुरुआत में मुझे इतना कोई इंटरेस्ट नहीं था, लेकिन धीरे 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 जब पंद्रह साल की बात आती है, जब इसको मतलब एक इंसान पागल होने लग जाता है, तब इसमें जो इंटरेस्ट बिल्डअप होता है वो कमाल का होता है। और लास्ट का जो एंडिंग है इसके पंद्रह मिनट में कहूँगा, पंद्रह मिनट तो आपकी सांसें रोक देने वाला है। और डेफिनेटली मैं वो चीज़ें नहीं बताने वाला क्योंकि यार वही स्पॉइलर, वही इस मूवी की जान है। जो लास्ट के पंद्रह मिनट है वो इस मूवी की जान ही है। और मतलब इतना इंटरेस्ट नहीं होगा जब आप इस पंद्रह मिनट को छोड़ दें, यानी दस गुना इंटरेस्ट आपके अंदर आ जाएगा कि ये क्यों कर रहा है। और जो लास्ट का इतना भयानक और इतना सस्पेंस वाला सीन है यार, वो देखकर मेरी उल्टी आने को हो गया था। इतना यार मैंने कभी भी इतनी जो मैंने सस्पेंस वाली मूवी देख ली, आ, मैंने ऐसा नहीं सोचा था कि लास्ट में ऐसा होने वाला। और मैं नहीं बताने वाला यार कि क्या हुआ, वो आप जाके मूवी देखोगे तभी आपको पता चलेगा। मैं मैंने अगर बता भी दिया तो यार एक तो लोगों का इंटरेस्ट खराब हो जाएगा, ऊपर से मुझे गालियाँ पड़ेंगी वो अलग से। और एक बात कहूँगा कि ये पंद्रह मिनट ही आपके इस मूवी के मतलब जितना एंजॉय है वो ये अकेले पंद्रह मिनट करवा देंगे। खैर मैंने थोड़ा बहुत तो हिंट आप लोगों को दे दिया है, अगर आप लोग ज़्यादा समझदार हो तो जो ये मैंने रिव्यू दिया है उसके अंदर मैंने थोड़ा बहुत हिंट दिया है, अगर आप लोग उसे पकड़ पाओ तो अच्छी बात है, अगर नहीं भी पकड़ पाते तो भी कोई बड़ी बात नहीं है, आप जाके मूवी देखोगे बेशक उन चीज़ों को वहां पर आप समझ जाओगे। तो मेरी तरफ से इस मूवी को मैं देना चाहूँगा 8.5 आउट ऑफ 10 स्टार। अगर किसी ने ये देख रखी है, मुझे पता है मेरे एक हरामखोर दोस्त ने देख रखी है और वो 100% नीचे कमेंट करने वाला है, और उसके अलावा किसी और ने देख रखी है तो प्लीज़ कमेंट करके मुझे <laughs> बताना कि आप लोगों को कैसी लगी। अगर नहीं देखी है तो रिव्यू तो आपको समझ ही आ गया होगा कि मूवी कैसी है, तो रिव्यू देखकर आपका मन करे तो ये जाके मूवी देख सकते हो। बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।